राधे राधे फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि देव दिवाली कब और कैसे मनाते हैं। जैसे कि कार्तिक महीने की अमावस तिथि को मनुष्य लोग दिवाली मनाते हैं, वैसे ही कार्तिक महीने की पूर्णिमा को
सभी देवी देवता दिवाली मनाते हैं, इसलिए इस दिन को देव दीपावली के रूप में मनाया जाता है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि देव दिवाली हमें कब मनानी है और कैसे मनानी है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि देव दिवाली कार्तिक की पूर्णिमा को मनाई जाती है। देव दिवाली आप अपने घर के मंदिर में भी मना सकते हैं, क्योंकि मंदिर में सभी देवी देवता होते हैं, या फिर आप अलग से चौकी लगाकर सभी भगवान को वहाँ विराजमान कर लें, वहाँ पर भी देव दीपावली मना सकते हैं।
क्यों फिर आप
हम देव दिवाली की पूजा मंदिर में कर रहे हैं, इसलिए हम पूरे मंदिर को अच्छे से साफ कर लेंगे। इसके बाद हम एक घी का दीपक जला लेंगे। अगर घी ना हो फिर आप तिल के तेल का भी दीपक जला सकते हैं। इसके बाद सभी देवी देवताओं को भावरूपी स्नान कराएंगे। पहले हम गणेश जी को स्नान कराएंगे, उसके बाद सभी देवी देवताओं को भी स्नान कराएंगे। सभी को हम हल्दी रोली से तिलक करेंगे और अच्छा समर्पित करेंगे।
पहले हम गणेश भगवान का तिलक करेंगे, फिर विष्णु भगवान, लक्ष्मी माता का तिलक करेंगे। इसके बाद हमारे मंदिर में खाटू श्याम है, उनका भी हम तिलक करेंगे। इसी तरह से सभी देवी देवताओं का तिलक कर लेना है।
इसके बाद हम सभी को फूल समर्पित करेंगे और भोग समर्पित करेंगे। भोग में आप कोई भी ऋतु फल ले लें, मिष्ठान ले लें या फिर या फिर खीर पूड़ी का भी भोग इस दिन लगा सकते हैं।
कार्तिक पूर्णिमा के दिन आपको विष्णु भगवान और लक्ष्मी माता की पूजा अवश्य करनी है।
इसके बाद हम घर के मंदिर में ढेर सारे दीपक जलाएंगे।
जैसे हम लोग दीपावली में खूब दिए जलाते हैं, वैसे ही देवता भी दीपक जलाने के बाद हाथ में थोड़े से अक्षत और पुष्प लेकर हम
दिवाली मनाते हैं। कार्तिक पूर्णिमा की कथा सुनेंगे।
कथा का वीडियो चैनल पर आ चुका है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर कथा सुन सकते हैं।
कथा
सुनने के बाद जो भी अक्षत और पुष्प हाथ में लिए हैं वो जल के लोटे में डाल देंगे। इस जल से हम चंद्रमा को अर्घ दे देंगे।
फिर
हम धूप दीप जलाकर आरती करेंगे। आरती आप विष्णु भगवान की, गणेश जी की, लक्ष्मी माता जी की कर सकते हैं। इसके बाद पूजा में रही हुई कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे। इसके बाद घर के मुख्य द्वार पर भी दीपक जलाएंगे। केले के पेड़ के नीचे, शमी के पेड़ के नीचे और तुलसी के पेड़ के नीचे भी हम दीपक लगाएंगे। पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान किया जाता है, तो आप गंगा स्नान करें और गंगा जी में दीपक अवश्य दान करें। अगर किसी कारणवश आप गंगा जी के तट पर जाकर दीप दान नहीं कर सकते तो फिर आप किसी बड़े पात्र में गंगा जल डालकर उसमें जल मिलाकर उसी जल में गंगा माँ का ध्यान करते हुए दीप दान करें। इस तरह से भी दीप दान करने से गंगा जी में दीप दान करने का पुण्य फल प्राप्त होगा। इसके बाद एक चंद्रमा के लिए दीपक दान किया है।
इसे आकाश दीप दान कहते हैं। आकाश दीप दान भी हमें जरूर करना चाहिए। मैंने यहाँ पर बहुत सरल तरीके से पूर्णिमा और देव दीपावली की पूजा विधि बताई हुई है।
वीडियो आपके लिए अगर थोड़ी सी भी यूज़फुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे। सभी को देव दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं।